दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में हम अलंकार का अर्थ, परिभाषा एवं प्रकार तथा भेदों को बड़े ही आसानी से और सरल शब्दों में समझेंगे। आप वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, अलंकार का आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा और आपको अलंकार हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाएगा। आप परीक्षा में देखते ही अलंकार की पहचान कर लेंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अलंकार, दोस्तों अलंकार दो शब्दों के योग से मिलकर बना है, अलम धनकार। अलम का अर्थ होता है अलंकृत और कार का अर्थ होता है करने वाला। अलंकार यानी अलंकृत करने वाला, जो सौंदर्य को बढ़ा दे, जो अलंकृत कर दे, उसे हम अलंकार कहते हैं। अलंकार का शाब्दिक अर्थ आभूषण भी होता है। आभूषण का कार्य होता है सौंदर्य की वृद्धि करना। उसी तरह काव्य में भी अलंकार होते हैं जो काव्य की सौंदर्य को बढ़ाते हैं। परिभाषा देख लीजिए, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले साधनों को अलंकार कहते हैं। ऐसे साधन, ऐसे तत्व जिसकी सहायता से काव्य की सौंदर्य में वृद्धि की जाती है, उसे हम अलंकार कहते हैं। दोस्तों अलंकार दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के, शब्दालंकार और अर्थालंकार। शब्दालंकार जब शब्दों में अलंकार होता है, यानी जब शब्दों को अलंकृत अर्थात सजाया जाता है, उसे हम शब्दालंकार कहते हैं। उदाहरण देखिए, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाय। इस उदाहरण के प्रत्येक शब्द का पहला वर्ण एक समान है। जैसे तरनी में त, तनुजा में त, तट में त, तमाल में त, तरुवर में त। तो इसके शब्दों को अलंकृत किया गया है अर्थात सजाया गया है, तो ये आपका शब्दालंकार है। दूसरा अर्थालंकार, जब अर्थों में अलंकार हो, यानी जब अर्थों को अलंकृत किया गया हो, सजाया गया हो, उसे अर्थालंकार कहेंगे। उदाहरण, चरण कमल बंदो हरिराई। इसके शब्द में अलंकार नहीं है, यह शब्द सुंदर नहीं है, किंतु इसके अर्थ में अलंकार है, इसलिए यह अर्थालंकार है। चरण कमल बंदो हरिराई, ईश्वर के कमल रूपी चरणों की वंदना है। अब दोस्तों हम शब्दालंकार के भेद को देखते हैं। शब्दालंकार के मुख्य छह भेद होते हैं। ऐसे तो शब्दालंकार कई प्रकार के होते हैं, लेकिन आपके परीक्षा के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट अलंकार यह शब्दालंकार के छह भेद यही हैं। सबसे पहले अनुप्रास अलंकार, फिर यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, वक्रोक्ति अलंकार, पुनरुक्ति अलंकार, वीप्सा अलंकार। यहीं से आपके परीक्षा में प्रश्न बनते हैं। अब हम एक एक करके प्रत्येक अलंकारों को उदाहरण के माध्यम से समझेंगे और पहचानना सीखेंगे।
अनुप्रास अलंकार, जहाँ पर समान वर्णों की आवृत्ति होती है वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। समान वर्ण का मतलब एक ही जैसा वर्ण, एक ही जैसा ध्वनि की आवृत्ति होती है। आवृत्ति का मतलब आती है। कहने का मतलब अनुप्रास अलंकार का मतलब जहाँ पर एक ही जैसा वर्ण, एक ही जैसी ध्वनि की आवृत्ति होगी यानी आएगी, वहाँ पर अनु-, अनुप्रास अलंकार होगा। उदाहरण देखिए, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जल थल में। चारु में च, चंद्र में च और चंचल में च, इन प्र, तो यहाँ पर आप देखे होंगे कि प्रत्येक शब्दों में समान वर्ण च च की आवृत्ति हुई है, यानी च च बार बार आया है, तो यह आपका अनुप्रास अलंकार है। जहाँ पर एक ही जैसा वर्ण, एक ही जैसा ध्वनि बार बार आए, एक ही जैसे समान वर्णों की आवृत्ति हो, उसे हम अनुप्रास अलंकार कहेंगे। अनुप्रास अलंकार के भेद, अब हम अनुप्रास अलंकार के भेदों को समझते हैं। ये अनुप्रास अलंकार के भेद आपकी परीक्षा के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसलिए आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला भेद है छेकानुप्रास अलंकार। कौन सा? छेकानुप्रास अलंकार। इसकी पहचान हम कैसे करेंगे? इसमें वर्णों की आवृत्ति एक बार होती है। छेकानुप्रास में जो वर्ण होगी, जो ध्वनि होगी, उसकी आवृत्ति एक बार होगी, यानी वह एक बार ही आएगी। उदाहरण के माध्यम से देखिएगा। कानन कठिन भयंकर भारी, घोर घाम हिमवारी बयारी। इस उदाहरण में कानन कठिन, कानन में क, कठिन में क, यहाँ क वर्ण की आवृत्ति एक बार हुई है। यहाँ पहले से एक बार था तो बस एक ही बार न आई। फिर भयंकर भारी, भ वर्ण की आवृत्ति एक बार हुई है, पहले से था उसको नहीं गिनेंगे, बस आया कितने बार, एक बार, एक बार आवृत्ति हुई। घोर घाम हिमवारी बयारी, यहाँ भी देखिए घोर में घ और घाम में घ, तो यहाँ भी घ वर्ण की आवृत्ति एक बार हुई है। तो जहाँ पर वर्णों की आवृत्ति यानी जहाँ पर समान वर्ण केवल एक बार आए, वहाँ पर आपका छेकानुप्रास अलंकार होगा। दूसरा उदाहरण देखिए, परम पुनित भरत आचरणु, परम में प और पुनित में प, यहाँ भी समान वर्ण प की आवृत्ति एक बार हुई है, इसलिए यह आपका छेकानुप्रास अलंकार है। तो दोस्तों छेकानुप्रास अलंकार की पहचान कैसे करनी है? छेकानुप्रास अलंकार में वर्णों की आवृत्ति केवल एक बार होगी। दूसरा वृत्त्यानुप्रास अलंकार, इसमें वर्णों की आवृत्ति एक से अधिक बार होती है। छेकानुप्रास में वर्णों की आवृत्ति केवल एक बार और वृत्त्यानुप्रास अलंकार में वर्णों की आवृत्ति एक से अधिक बार होती है। जैसे रघुपति राघव राजा राम, इस पंक्ति में रघुपति में र राघव में र, राजा में र और राम में र, एक ही वर्ण की आवृत्ति एक से अधिक बार कई बार आया है, इसलिए आपका वृत्त्यानुप्रास है। अगर एक बार एक ही वर्ण की आवृत्ति होती तो छेकानुप्रास हो जाता। दूसरा उदाहरण देखिए, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए। यहाँ भी तरनी में त, तनुजा में त, तट में त, तमाल में त, तरुवर में त, यहाँ भी समान वर्ण त की आवृत्ति एक बार से अधिक बार हुई है, तो यह आपका वृत्त्यानुप्रास अलंकार है। तीसरा जो है श्रुत्यानुप्रास अलंकार, इसमें अंतिम वर्ण समान होता है। श्रुत्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास को आप कैसे पहचानेंगे? इसमें अंतिम वर्ण समान होता है। कहत नटत रिझत खिजत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत हैं नैनहु ही सो बात। ये बिहारी जी की पंक्ति है। इसमें देखिए कहत, कहत में लास्ट वर्ण त, नटत में त, रिझत में त, खिझत में त, मिलत में त, खिलत में त, लजियात में त, तो इसमें अंतिम वर्ण समान होता है। श्रुत्यानुप्रास में अंतिम वर्ण समान होगा। छेकानुप्रास में एक ही वर्ण की आवृत्ति एक बार और वृत्त्यानुप्रास में एक ही वर्ण की आवृत्ति एक से अधिक बार और श्रुत्यानुप्रास में इसमें अंतिम वर्ण समान होता है। अब है अनत्यानुप्रास अलंकार। इसमें पंक्तियों में आया अंतिम वर्ण समान होता है। अनत्या अनुप्रास यानी अंत में अनुप्रास। इसमें पंक्तियों में आया अंतिम वर्ण समान होता है। उदाहरण के माध्यम से समझिए। तज प्राणों का मोह आज सब मिलकर आ आओ, मातृभूमि के लिए, मातृभूमि के लिए बंधुअर अलख जगाओ। यहाँ देखिए अंतिम वर्ण आओ और जगाओ में भी आओ है, तो इसमें पंक्तियों में आया अंतिम वर्ण समान होता है। तो इस पंक्ति में अंतिम वर्ण आओ है और नीचे वाले पंक्ति में भी अंतिम वर्ण आओ है, जगाओ। तो ये हो गया आपका अनत्यानुप्रास यानी अंतिम में अनुप्रास, समान वर्णों की आवृत्ति। पांचवा जो अनुप्र अलंकार है आपका लाटा अनुप्रास अलंकार। इसकी पहचान कैसे करेंगे? इसमें एक ही वाक्य की आवृत्ति होती है, इसमें वर्ण नहीं बल्कि एक ही वाक्य की आवृत्ति होगी, किंतु अन्वय करने पर, उसका व्याख्या करने पर उस वाक्य का अर्थ बदल जाएगा। लाटानुप्रास समान वाक्य की आवृत्ति होगी, समान वाक्य आएगी, लेकिन उसका अर्थ भिन्न भिन्न हो जाएगा। जैसे उदाहरण देखिए, हमको लिखियो है कहा, हमको लिखियो है कहा, हमको लिखियो है कहा, कहन सबे लगी।
यह रत्नाकर जी की पंक्ति है। यहाँ पर श्री कृष्ण ने उद्धव के द्वारा गोपियों को संदेश भेजा है, पत्र भेजा है और गोपियाँ जब पत्र देखती हैं तो वह कहने लगती हैं कि हमको लिखियो है कहा। फिर यही वाक्य की आवृत्ति यहाँ भी हुई, हमको लिखियो है कहा, हमको लिखियो है कहा। समान वाक्य की आवृत्ति एक से अधिक बार हुई है, लेकिन इसके अर्थ यहाँ पर अलग अलग हैं, इसलिए आपका लाटानुप्रास अलंकार है। कैसे अर्थ अलग अलग है? हमको लिखियो है कहा, कृष्ण ने हमें क्या लिखा है? हमको लिखियो है कहा, कृष्ण ने हमारे लिए क्या संदेश भेजा है? हमको लिखियो है कहा, श्री कृष्ण ने हमारे लिए इस पत्र में क्या संदेश लिखा है, क्या संदेश भेजा है। तो देखिए यहाँ पर समान वाक्य की आवृत्ति हुई किंतु उसके अर्थ अलग अलग हो गए, इसलिए आपका लाटा अनुप्रास हुआ। अब आपका यमक अलंकार, अनुप्रास अलंकार पूरा हुआ, अब यमक अलंकार, इसकी पहचान कैसे करनी है? इसमें एक ही शब्द की दो बार आवृत्ति होती है किंतु उसके अर्थ अलग अलग होते हैं। यमक अलंकार, इसमें एक ही शब्द की दो बार आवृत्ति होगी, दो बार आएगा, समान शब्द दो बार आएगा किंतु उसके अर्थ अलग अलग हो जाएंगे। जैसे तीन बेर खाती है, वह तीन बेर खाती है, तीन बेर खाती है, यहाँ पर तीन बेर का अर्थ हुआ तीन ठो बेर का फल, वह तीन बेर खाती है। और यहाँ तीन बेर का अर्थ हो गया तीन पहर, तो तीन बेर का अर्थ यहाँ पर हुआ तीन की संख्या में बेर का फल, और इस तीन बेर का अर्थ हो गया कि तीन पहर। तो जहाँ पर एक ही शब्द की आवृत्ति हो, दो बार हो, किंतु उसके अर्थ अलग अलग हो जाए, वहाँ पर आपका यमक अलंकार होता है। दूसरा उदाहरण देखिए, काली घटा का घमंड घटा, यहाँ घटा शब्द की आवृत्ति हुई है, दो बार आई है, लेकिन इसके अर्थ अलग अलग हैं। काली घटा, इस घटा का अर्थ है बादल और इस घटा का अर्थ है कम होना या घटना। अर्थ देखिए, काली घटा यानी का, काली बादल का घमंड घटा, घमंड घटने लगा, कम होने लगा। यमक अलंकार आप पहचान लेंगे अब कि जहाँ पर एक ही शब्द की आवृत्ति दो बार हो लेकिन उसके अर्थ अलग हो जाएं, वहाँ पर आपका यमक अलंकार। अब है श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार की पहचान कैसे करनी है? इसमें एक ही शब्द एक से अधिक अर्थ प्रकट करते हैं। श्लिष्ट शब्द होता है श्लेष अलंकार में। इसमें एक ही शब्द एक से अधिक अर्थ प्रकट करते हैं श्लेष अलंकार में। जैसे उदाहरण देखिएगा, सुबरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। यहाँ पर सुबरन का तीन तीन अर्थ है कि सुबरन को खोजत फिरत, सुबरन को खोजते फिर रहा है कवि, कवि के लिए सुबरन का अर्थ है सुंदर छंद, और व्यभिचारी के लिए सुबरन का अर्थ है सुंदर स्त्री, और चोर के लिए सुबरन का अर्थ है स्वर्ण यानी सोना।
तो जहाँ पर एक ही शब्द कई सारे अर्थ प्रकट करे वहाँ आपका श्लेष अलंकार होगा। जैसे कि इस उदाहरण में सुबरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर, कवि के लिए सुबरन का अर्थ सुंदर छंद हुआ और व्यभिचारी के लिए सुबरन का अर्थ सुंदर स्त्री हुई और चोर के लिए सुबरन का अर्थ स्वर्ण हुआ। तो श्लेष अलंकार आप समझ गए होंगे। अब आता है पुनरुक्ति अलंकार। पुनरुक्ति अलंकार की पहचान कैसी करनी है? इसमें एक ही शब्द की आवृत्ति होती है किंतु उसका अर्थ समान होता है। अगर अर्थ अलग-अलग हो जाता तो आपका यमक अलंकार हो जाता, लेकिन यहाँ पुनरुक्ति अलंकार है, इसके नाम से ही सिद्ध हो रहा है। पुनरुक्ति का जब संधि करेंगे तो होगा पुनः धन उक्ति, यानी जो चीज़ दोबारा कहा गया हो उसे पुनरुक्ति कहेंगे। तो पुनरुक्ति अलंकार, इसमें एक ही शब्द की आवृत्ति होती है, एक ही शब्द एक से अधिक बार आता है किंतु उसका अर्थ अलग नहीं होता। अगर अलग हो जाए तो यमक हो जाएगा, समान होता है, एक ही जैसा अर्थ होता है, इसलिए इसको पुनरुक्ति अलंकार कहते हैं। जैसे उदाहरण देखिए, झूम झूम मृदु गरज गरज घन घोर, झूम झूम, यहाँ झूम झूम शब्द की आवृत्ति हुई है लेकिन अर्थ एक ही है, दोनों का अर्थ झूमना है। गरज गरज, गरज गरज शब्द की आवृत्ति हुई है लेकिन अर्थ समान ही है, गरज गरज, गरजना ही दोनों का अर्थ है। तो ये हो गया आपका पुनरुक्ति अलंकार, यानी जो चीज दोबारा कहा गया हो पुनः उक्ति, पुनरुक्ति अलंकार। अब आता है आपका लास्ट में वक्रोक्ति अलंकार। इसमें कहा कुछ और जाता है और सुनने वाला इसका अर्थ कुछ और निकाल लेता है। वक्रोक्ति मिलकर वक्रोक्ति होता है। वक्र मतलब टेढ़ा, उक्ति मतलब कथन, यानी टेढ़ा कथन। तो इसमें कहा कुछ और जाए और सुनने वाला इसका अर्थ कुछ और निकाल लेता है, वक्रोक्ति अलंकार होता है। जैसे उदाहरण, कौन द्वार पर हरि मैं राधे, क्या बानर का काम यहाँ। राधा अंदर से पूछती है, बाहर से श्री कृष्ण दरवाजा खटखटाते हैं। राधा पूछती है कौन द्वार पर, कृष्ण उत्तर देते हैं हरि मैं राधे, कि राधे मैं हरि हूँ। तो हरि का अर्थ यहाँ पर राधा बंदर लगा लेती हैं और जवाब देती हैं क्या बानर का काम यहाँ, जाओ यहाँ बंदर का क्या काम है, जाओ जंगलों में। तो समझ गए ना, वक्रोक्ति, वक्रोक्ति अलंकार। इसमें कहा कुछ और जाएगा और सुनने वाला इसका अर्थ कुछ और दूसरा निकाल लेता है, जैसे इस उदाहरण में आपने समझा। अब लास्ट का जो आपका अलंकार है वीप्सा अलंकार। वीप्सा अलंकार की पहचान कैसे करेंगे? इसमें आदर, हर्ष, शोक तथा विस्मय आदि भावों को प्रकट करने के लिए, सशक्त रूप से व्यक्त करने के लिए एक ही शब्द की पुनरावृत्ति होती है।
विप्सा अलंकार पहचान कैसे करना है कि इस अलंकार में आदर, हर्ष, शोक, दुख, प्रसन्नता, आश्चर्य आदि भावों को सशक्त रूप में प्रकट करने के लिए एक ही शब्द का दो बार प्रयोग कर दिया जाता है, उसे विप्सा अलंकार कहते हैं। जैसे उदाहरण देखिए, हा हा इन्हें रोकन को टोक न लगाओ तुम। यहाँ पर शोक व्यक्त करने के लिए हा शब्द की पुनरुक्ति हुई है, पुनरावृत्ति हुई है, इसलिए यह विप्सा अलंकार है कि हा हा इन्हें रोकन को टोक न लगाओ तुम। तो यहाँ हा हा शब्द की आवृत्ति हुई है और हा शब्द शोक व्यक्त करने के लिए यहाँ पर आया है, इसलिए हम इसे विप्सा अलंकार कहेंगे। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो और अलंकार आपके दिमाग में धंसा हो तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।